जब जब इंडिया की अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में बेस्ट यूनिवर्सिटीज का नाम लिया जाएगा तो आप banaras hindu university को कभी नहीं भुला सकते। आज की क्लास में आपको बताया जाएगा बच्चों की बहुत ज्यादा फेवरेट BHU यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने का क्या प्रोसेस है। इससे पहले आपको बता दिया था कि डीयू में अगर आपको एडमिशन लेना हो तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा। वीडियो आपके पास अवेलेबल है commerce wallah के चैनल पे। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपका भाई, दोस्त, educator of economics love Kaushik आपको बताऊंगा कि banaras hindu university में आप कैसे अपना एडमिशन पा सकते हो CUET का पेपर क्रैक करके। देखो CUET के through more than 95 university India के अंदर अंडर ग्रेजुएट लेवल के कोर्सेज के अंदर एडमिशन ऑफर कर रही है। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट न्यूज जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी के लिए भी है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। देखो सबसे पहले BHU Banaras Hindu University Uttar Pradesh के अंदर है, बनारस के अंदर है। आपको वहां पर वेरियस कॉलेजेस मिल जाएंगे, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, हर एक लेवल के मतलब कोर्सेज वहां पर अवेलेबल है। और बहुत हॉट यूनिवर्सिटी रहती है, अच्छी प्लेसमेंट वहां से भी हो जाती है, तो बढ़िया लेवल की है। तो स्टूडेंट्स का ना हमेशा ये टारगेट रहता है यार, काफी सारे बच्चे सोचते हैं अगर मेरा डीयू में नहीं हुआ तो मैं कहां जाऊंगा, BHU में। काफी सारे बच्चे पहले ही सोच के बैठते हैं कि मुझे सिर्फ BHU में एडमिशन लेना होता है। भाई देखो, एक स्टूडेंट को किस यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन लेना है इसके बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। काफी सारे बच्चे अपना स्टेट छोड़कर दूसरी स्टेट में सेटल होने को तैयार होते हैं, तो वो दूसरी दूसरी यूनिवर्सिटी में जा सकते हैं। काफी सारे बच्चे कहते हैं नहीं मेरे पास तो कुछ पाबंदियां है, कुछ रेस्ट्रिक्शन है, मैं अपने स्टेट में ही पढ़ाई करूंगा, यूपी का हूं तो यूपी के अंदर ही पढ़ाई करूंगा, मैं मूव नहीं कर सकता मद्रास में, बेंगलोर में, दिल्ली में, घर वाले अलाउ नहीं करेंगे। सबका अपना अपना तरीका होता है, सबके अपने अपने बाउंडेशन होती है, शायद कुछ लिमिट्स भी हो सकती हैं, है ना। तो banaras hindu university favourite university है भाई, बहुत सारे बच्चों की फेवरेट यूनिवर्सिटी है। बच्चों का सपना ही है कि इसके अंदर एडमिशन लेना है, तो इसने भी अपना तरीका लॉन्च कर दिया है कि किस तरीके से तुम हमारे यहाँ पर एडमिशन ले लेते हो। छोटी मोटी बातें बता देता हूं कि इस कॉलेज के अंदर आपको लॉ का कोर्स भी करने को मिलेगा अंडर ग्रेजुएट लेवल पर। आ, 10 सेमेस्टर है, सेमेस्टर सिस्टम यहां पर चल रहा है, 10 साल का, 10 साल का सॉरी 10 सेमेस्टर देने पड़ेंगे, 5 साल का लॉ का कोर्स है यहां पर, बी ए एल एल बी उसको बोलते हैं। और ज्यादातर कोर्सेज जो अंडर ग्रेजुएट लेवल के हैं उसमें एज लिमिट दी हुई है, जैसे डीयू में कोई एज लिमिट नहीं है ना, यहां पर ज्यादातर कोर्सेज के अंदर 22 साल तक की उम्र होनी चाहिए भाई। और एक जो बच्चे इकोनॉमिक्स ऑनर्स करना चाहते हैं उनको 12वीं क्लास के अंदर मैथ्स पढ़ी होनी चाहिए, CUET में उसके मैथ्स के मार्क्स काउंट होंगे। आपको क्या करना है, आप मेरी बात सुनो, गूगल पे जाओगे सीधा लिखना BHU. अगर आपने BHU टाइप भी कर दिया, मैंने यहां पहले से लिखा हुआ तो BHU लिख दिया जी। BHU लिखते ही आपके पास banaras hindu university की वेबसाइट आ जाएगी फ्रंट में ही, आप कर देना उस पर क्लिक। जैसे ही आप banaras hindu university की वेबसाइट पे क्लिक करोगे, ये आ गया वेबसाइट पे, दोबारा कर दिए, हर एक का इंटरफेस अलग-अलग तरीके से खुलता है। ये आपके पास ऐसे, आ, सब कुछ इंटरफेस इस तरीके का आपको मिलेगा, आपने इसमें कुछ नहीं करना है ऊपर नीचे। इधर देखोगे तो कहीं आपको एडमिशन लिखा हुआ मिलेगा, आपने सीधा जाके एडमिशन पे क्लिक करना खटाक से। ऐसे करोगे ना तो एक नया ऑप्शन आएगा, इसमें ओके कर दोगे तो एक नई वेबसाइट ऑटोमेटिकली खुल जाएगी।
अब इस नई वेबसाइट में आपने क्या करना है भाई, इसमें थोड़ा सा नीचे जाओ, नई वेबसाइट में आपको यहां लिखा मिलेगा under graduate programme CUET. CUET सही नहीं लिखा इन्होंने, सी गायब हो गया यहां से, ठीक है, गलती है वो, गलती से कोई चक्कर नहीं, यूईटी लिखा रह गया। तो यहीं पर लाल लाल पे इस पे क्लिक कर देना खटाक से, ये लिखा BHU CUET information bulletin, CUET में सी नहीं लिखा यहां पर। आपके पास काशी हिंदू विश्वविद्यालय यानी banaras hindu university की पूरी इंफॉर्मेशन बुलेटिन खुल जाएगी। कौन कौन से कोर्स अवेलेबल है, किस कोर्स में कितनी सीट है, कौन से डिपार्टमेंट में आपको पढ़ाई करने को मिलेगी, CUET में कैसे एडमिशन देंगे ये, कौन कौन से सब्जेक्ट को आपको कंसीडर करना पड़ेगा, हर एक चीज यहां पर अवेलेबल है। ये ब्रोशर खुल जाएंगे, मैं आपको बताऊंगा। देखो पेज नंबर 3 है ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन का, इसके अंदर सारी चीजें लिखी हुई है। आप यहां पर जाओ, देखो यहां पर कोर्सेज बहुत सारे अवेलेबल है आपके पास। सोशल साइंस में ऑनर्स हो रही है, यहाँ पर, अ, शास्त्रीय ऑनर्स भी है, बी एल एल बी है, बी कॉम ऑनर्स भी है, B com honours, financial market management का एक अलग लेवल का कोर्स है यहाँ पर, मैथ्स का डिपार्टमेंट, बायोलॉजी का department, agriculture, food technology, dairy technology, भाई बहुत अच्छे अच्छे यहाँ पर वैरायटी ऑफ कोर्सेज आपको अवेलेबल है। तो प्लीज इसको जाकर जरूर देखें। सारी की सारी ये चीज डाउनलोड कैसे करनी है, अपने फोन में जाकर डाउनलोड कर लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तरीका मैंने आपको बता दिया। ये पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन बुलेटिन आपको मिल जाएगी, साथ के साथ में कोर्स की फीस भी लिखी हुई है, तो हर एक कोर्स की फीस भी आपको पता लग जाएगा, तो आइडिया भी हो जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट बात जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूं, जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी दिल्ली के अंदर है और ये हमारे देश की सेंट्रलाइज्ड यूनिवर्सिटी है। ये भी बहुत बेस्ट यूनिवर्सिटी होती है, बहुत सारे स्टूडेंट्स का यहाँ पर भी सपना होता है कि इसके अंदर एडमिशन मिल जाए। इसकी एक बात बताता हूँ, पिछले साल जब CUET का एंट्रेंस हुआ था ना, तो जामिया ने अपने सारे कोर्सेज के वो जितने भी कोर्सेज कराते हैं अंडर ग्रेजुएट लेवल पर, सबके लिए अलाउ नहीं किया था CUET का स्कोर। इस बार जामिया कह रही है कि हो सकता है कि हम सबके लिए अलाउ कर दें, लेकिन कम से कम 10 कोर्स के आसपास वो रखेगी अंडर ग्रेजुएट कोर्स में, जिसमें CUET के नंबर को कंसीडर करके वो एडमिशन देगी। यानी 100% अभी एक्सेप्ट नहीं कर रही है जामिया। पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल के पिछली बार नहीं थे, इस बार एक दो कोर्स या कुछ कोर्सेज वो मान ले कि CUET एग्जाम के रिलेटेड, लेकिन हम तो अंडर ग्रेजुएट लेवल की बात कर रहे हैं। तो जो मेन मेन कोर्सेज हैं, जैसे ही वो अपने, अ, इंफॉर्मेशन बुलेटिन बताएगी या सबसे पहले नोटिफिकेशन देगी तो आपको commerce wallah चैनल पे आपको मिल जाएगी। तो डरने की कोई बात नहीं है। आपको यहाँ पर एग्जाम की स्ट्रेटेजीज पता लगा, लग जाती हैं इस चैनल पे। इस चैनल पे देखो आपके लिए, अ, असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन सॉल्व कराए गए, टेबल वाला क्वेश्चन कैसे क्रैक करते हैं वो बता दिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं। तो वन स्टॉप सॉल्यूशन एक तरीके से कॉमर्स वालों के लिए है ये commerce wallah चैनल, तो समझ लो। तो अब दोस्तों इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। जैसे ही कोई नई यूनिवर्सिटी की इंफॉर्मेशन आएगी आपको इस चैनल पे मिल जाएगी। तो आज की क्लास में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।